एपक्राइलेस हम लोग चैप्टरिस स्टार्ट करने जाहें इंवर्स ट्रिघ्नोमेंट्रिक फॉंक्शन्स करने सब्सक्राइब लेते हैं आगर माल लीचे ऐसे दो चीजों का प्रोड़क्ट है रिक्वर्ट टू बाद है दो एजबिक चीजे अगर मैं से वाई कारों करें डिवेडिक आपके अंदर या मैं लॉक्स के अंदर तो वो आपके आपका किस में पॉसी समें पासिवल रहा है अखी तो उसके लिएज वह सकती है तो उसके लिए इसमें तो है लेकिन यह चीज़ क्या है, students, meaningless है, तो इसमें क्या करेंगे, इसमें है, इसमें क्या होता है, so, here, if sin theta equal to x, अगर sin theta की value क्या है, x है, तो theta equal to sin inverse x, students, sin inverse x use करेंगे, इसको कैसे निदी करते है, theta equal to sin inverse x, ओके, यहाँ देखेगा, in this form, we get direct value of angle, यानि कि अगर मैं ऐसे कोई form दी हुई है, तो मुझे direct angle की value लिखनी है, मुझे इदर उदर कोई solution जादा नहीं लेना में, तो देखेगा, आप exam में लेता है, एक, sin theta equal to 1 by 2 किया होगा, तो theta equal to sin inverse 1 by 2 होगा, अब मुझे मानूर में कि sin theta की value 1 by 2 जो होती है, वो 10 जों पढ़के आए, वो होती है, यह 30 degree, इसके लिए students, 30 degree, 30 को और तीक लिए को में 5 by 6 radian में करवाट करता हूँ, ऐसे ही, इसको मैं अगर मैं इहना चाहूँ, और reading कैसे होने वाला, अतुरों से में दिख लेता हूँ अन तिक बार, theta equal to sin inverse x, V reading, sin inverse x, क्या read करते इसको, इस चीज़ को, sin inverse x, ठीक है students, अब ऐसे ही और की चीज़े consider कर लेते हैं, अगर post theta equal to y होता, तो theta equal to cos inverse y जाएगा, if 10 theta equal to z, कोई अलब चीज मांगी जाए, तो theta equal to 10 inverse z है, के लिए अगर चला आगे देखते है, if sin theta, if cos theta equal to 2 by 5, तो यहां से theta equal to cos inverse 2 by 5, के लिए रूमें चली आगे देखते हैं, concept of quadrants, हम लोगों ने coordinate geometry system कवाला पढ़ा जाद, उसको देविए दे, यह जो original line होती है, इसको बोलते है max axis, और इसको जो vertical line होती है, जो 93 इंगर बिनाते है, लाइन रोपी जाते है, यह होता है आपका y-axis, क्या होता है y-axis, जहां यह उससे को दोनों intersect करती है, उसे बोलते है origin, क्या होतने उसको origin, तो यह क्या बरते हैं, यह plane के जाया है, यह plane यह bold, उसके कि इतने part मेरा तो इस तरीके से, four parts, इन parts को बोला जाता है quadrant, जैसे 1st quadrant, 2nd, 3rd and 4th quadrant, students, जो 1st quadrant होता है, वो 0 से 90 degree value होती है, उसके इंदर, 2nd में 90 से 180, 3rd में 90 से 180, 4th quadrant 270 से 360, इस तरह से पूरा क्या हो जाता है, round हो जाता है, एक circle हो जाता है, एक cycle पूरी हो जाता है, अब मैं जो मेरे quadrants बने थे, उनमें मैं सुधी नमेंटी का value चेक करता हूं, कौन positive है, कौन negative, तो थोड़ा से 10th में हम होगी 11th पढ़के आएथे, उसे थोड़ा से revise करा रहा है, sin theta, cos theta, 10 theta, इनके reciprocal भी same rule follow करेंगे, अगर positive हैं तो reciprocal भी positive होगा, पर अगर यह negative हैं तो इनके reciprocal भी negative होगे, okay students, तो देखो, sin cos 10, फस्ट पार्ट में all positive, क्या, all positive, तो मैं यहाँ पर लिखता हूं, A, A means all, सब्सक्राइब हैंगे, sin cos 10 में, sin positive बागी दोनो negative, तो इसे बोलते हैं उतो, S positive, ठीक है, किजिए रहे हैं सब्सक्राइब को, third cos 10, sin cos 10 में 10 positive, बागी दोनो negative, तो मैं यहाँ पर इसको लिख देता हूं, T, किजिए रहे हैं, तो इभी 10 positive, third जाते हैं, sin cos 10, 10 यहाँ पर क्या students, negative है, ठीक है students, तो sin cos 10 में, ध्यान से देखेगा, यहाँ पॉस हो गया, positive, तो इसे रिख देते हैं, स्क्वाटरिट के अपरोड़ी, C, तो इस तरह से, इसे आप A, S, E, C भी बोल सकते हैं, क्या बोल सकते हैं, A, S, E, C, यह आपके positive के rules हैं, समझ मैं आया सुपो, इसको ध्यान रखना है आपको students, ओके इस पर बहुत सारे question करेंगे, तो बहुत सारे application CC से निकल करेंगे,